Hello all, welcome back to our channel. So अभी जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। किसी भी ऑर्गेनिज्म का ऑर्गेनाइजेशन का लेवल क्या होता है। हम देखते हैं किसी भी चीज़ में जो भी ऑर्गेनाइजेशन होता है वो कैसा होता है, सिंपलर से कॉम्प्लेक्स की तरफ मूव करता है। मतलब हम पहले क्या पढ़ेंगे, सिंपलर चीज़ें पढ़ेंगे, उसके बाद ही हम कहाँ मूव करते हैं, कॉम्प्लेक्स में बढ़ते हैं। या हम देखें एवोल्यूशनरी टर्म में कि चीज़ें जो पहले होंगी वो सिंपलर फॉर्म में प्रेजेंट होंगी, जैसे जैसे एवोल्यूशन उसमें आगे बढ़ते जाएँगे तो चीज़ें क्या होती जाएँगी, कॉम्प्लेक्स होती जाएँगी। इसी तरह हम जब लेवल पढ़ते हैं तो there are basically five level of organism in any kind of organism. ठीक है, बेसिक जो हम स्टार्ट करते हैं पहले जो स्मॉलर लेवल होता है, स्मॉलेस्ट, वो क्या है, हमारा सेल होता है। सेल के बारे में हमने देखा है it is basic unit of life. ठीक है, ये हमारी सेल्स हैं, ये क्या होती हैं, जो कि किसी स्ट्रक्चर को फॉर्म करती हैं, कुछ पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करती हैं। ये चीज़ हमने सेल थ्योरी के फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ में बेसिक में हमने देख ली हो गई। तो सेल क्या हो गई, it is basic structural and fundamental unit of life. ठीक है, ये हो क्या है, सबसे स्मॉलर है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लेवल पर। ठीक है, फिर हम मूव करेंगे जब नेक्स्ट, तो यही सेल जब कंबाइन होने लगेंगी और कंबाइन होके एक पर्टिकुलर फंक्शन परफॉर्म करने लगेंगी तो हम उनको क्या बोलने लगते हैं, टिश्यू बोलने लगते हैं। So what are the tissue? Tissue are the groups of cell working together to perform common function. किसी एक कॉमन फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए जब कई सारी वैसी ही सेल्स ग्रुप्ड हो जाएँगी और क्या करेंगी, सेम फंक्शन परफॉर्म करेंगी, तो हम उसको क्या बोलेंगे, टिश्यू बोलेंगे और उस लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को बोलेंगे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। फिर हम बात करते हैं तीसरे लेवल की, जो होता है ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। इसमें क्या कहते हैं कि जो डिफरेंट टिश्यू हैं, ये जो हमारे टिश्यू थे, जब ये काम करना शुरू कर देंगे तो हम इनको क्या बोलते हैं, डिफरेंट टिश्यू साथ में जब काम करना शुरू कर देंगे तो ऑर्गन फॉर्म करेंगे। When these tissue combine together and start working together, we call this level of organization is organ level of organization. Next move करते हैं हम फोर्थ लेवल की तरफ, बात करते हैं ऑर्गन सिस्टम की कि ऑर्गन सिस्टम कैसे फॉर्म होता है। हम देखते हैं ये जो ऑर्गन्स फॉर्मेशन हुआ था, जब डिफरेंट ऑर्गन्स क्या करेंगे, they start working together, they form a organ system. ठीक है, जब किसी भी ऑर्गेनिज्म में ऑर्गन सिस्टम तक के लेवल का ऑर्गेनाइजेशन हो चुका है, मतलब सारी एसेंशियल चीजें परफॉर्म होने लगी हैं, डिफरेंट टिश्यू वर्क करने लगे हैं, तो अब क्या होगा, किसी भी पूरा जो कंप्लीट लिविंग बीइंग है उसका फॉर्मेशन हो जाएगा। तो हम क्या बोलते हैं, लास्ट जो बोलते हैं जो कॉम्प्लेक्स है ORGANIZATION LEVEL है वो कहाँ पर जाके एंड होता है, ऑर्गेनिज्म के ऊपर, क्योंकि ऑर्गेनिज्म है जो सारे के फंक्शन परफॉर्म करता है। और इसमें सारे ही हम देखें लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो कि इसमें सेल से लेकर के टिश्यू का फॉर्मेशन हुआ, टिश्यू से लेकर के ऑर्गन्स का फॉर्मेशन हुआ, ऑर्गन से लेकर के ऑर्गन सिस्टम, और फाइनली क्या बनता है, ऑर्गेनिज्म बनता है जो कि कैपेबल होता है अपने सारे इंडिपेंडेंट फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। तो ये बात हो गई हमारे लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की। किसी भी ऑर्गेनिज्म में या तो वो प्लांट हो सकता है या फिर एनिमल भी हो सकता है। हम डिफरेंट सेल ऑर्गेनल्स के बारे में बात कर चुके हैं जो कि अपना इंडिपेंडेंट फंक्शन परफॉर्म करते हैं या किसी न किसी के ऊपर डिपेंड होते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं न्यूक्लियस के ऊपर काफ़ी सारे एंजाइम्स वगैरह के लिए डिपेंड करते हैं। तो ये बात हमारी हो गई थी किसके ऊपर, सेल ऑर्गेनल्स के ऊपर। अब जो बात करने वाले हैं वो हम बात करेंगे टिश्यू के ऊपर, उनका क्या क्लासिफिकेशन है टिश्यूज का, उसके ऊपर बात करेंगे। तो पहले हम जो देखेंगे प्लांट टिश्यू का जो क्लासिफिकेशन है या जो हम बोले ओवरव्यू है उसको देखते हैं। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे एनिमल टिश्यू के ऊपर। Plant tissue are basically two types, one is meristematic tissue and other is permanent tissue. Meristematic tissue की जब हम बात करते हैं तो हमें पता है कि मेरिस्टेम वो रीजन होता है जहां पर एक्टिवली डिवाइडिंग सेल्स प्रेजेंट होती हैं। तो हम क्या कहते हैं, मेरिस्टेमेटिक में actively dividing cells are present, but in the case of permanent plant tissue या परमानेंट टिश्यू यहाँ पर कोई जो सेल्स होंगी वो एक्टिवली डिवाइडिंग नहीं होंगी, ठीक है। यहाँ पर नॉन डिवाइडिंग सेल्स प्रेजेंट होंगी और इनमें कोई भी ऐसी डिवीजन की एक्टिविटी प्रेजेंट नहीं होगी परमानेंट टिश्यू में। फिर फर्दर हम देखें जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू है इसमें हम देखते हैं कि जो मेरिस्टेम इसमें डिवाइडेड होता है तो इसमें किस किस थ्री कैटेगरीज में मेनली डिवाइड होता है। एक हमारा होता है एपाइकल मेरिस्टेम होता है, दूसरा होता है हमारा लेटरल मेरिस्टेम होता है और तीसरा होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम। इनके बारे में हम डिटेल में आगे देखेंगे डिस्क्रिप्शन में। बस ये देखना है अभी हमें कि ये मेरिस्टेमेटिक जोन है जो ये कितनी रीजन में डिवाइडेड होती है, एपाइकल जोन या apical meristem, lateral meristem and intercalary meristem. Permanent tissue की बात करते हैं जब तो हम क्या देखते हैं, परमानेंट टिश्यू को भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, one is simple and other is complex. Simple permanent tissue को देखें अगर हम प्लांट्स में तो हम क्या देखते हैं, जनरली कोई भी जो स्ट्रक्चर होता है प्लांट्स में हम देखते हैं तो सबसे आउटर कवरिंग किसकी कवर्ड होती है, एपिडर्मिस की कवर्ड होती है। वैसे तो हम इसमें पढ़ते हैं पैरेन्काइमा, कोलेनकाइमा एंड स्क्लेरेन्काइमा, लेकिन कई जगह हम एपिडर्मिस को भी कंसीडर करते हैं, तो यहाँ पर मैंने मेंशन कर दिया है। So this is epidermis, it is simple type of permanent tissue, ठीक है।
Then the parenchyma, then collenchyma और स्क्लेरेन्काइमा, इनके बारे में भी फर्दर डिटेल पढ़ेंगे कि बेसिक स्ट्रक्चरल डिफरेंस क्या है, क्या ये लिविंग प्रॉपर्टी शो करते हैं टिश्यूज या नहीं करते हैं, क्या फंक्शन परफॉर्म करते हैं। तो ये सारी चीजें हम डिटेल में जब हम एक्स्ट्रा पढ़ेंगे तो उसमें बताएँगे। इसके बाद हम बात करते हैं कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू की। जब हम कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू की बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं, इनको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, one is xylem and other is phloem. Xylem जो कॉम्प्लेक्स टिश्यूज हैं वो क्या परफॉर्म करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का फंक्शन परफॉर्म करते हैं। यही चीज फ्लोएम टिश्यूज जो होते हैं वो परफॉर्म करते हैं। जाइलम के जो मेन एलिमेंट्स होते हैं वो क्या हैं, वेसल्स प्रेजेंट होती हैं और ट्रैकिस प्रेजेंट होती हैं। इसके अलावा जाइलम में जाइलम पैरेन्काइमा भी प्रेजेंट होता है और जाइलम फाइबर भी प्रेजेंट होता है। हम देखते हैं जो जाइलम के सेल्स होते हैं वो क्या परफॉर्म करते हैं, ट्रांसपोर्ट का फंक्शन परफॉर्म करते हैं। किसका ट्रांसपोर्ट, वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्ट परफॉर्म करते हैं। हम बात करते हैं फ्लोएम टिश्यूज की, तो उसमें के जो हम बेसिक एलिमेंट देखते हैं इंपॉर्टेंट वो क्या है, सीव ट्यूब है और कंपेनियन सेल है। इसके अलावा इसमें भी क्या होते हैं, फ्लोएम फाइबर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और इसके अलावा पैरेन्काइमा, फ्लोएम पैरेन्काइमा भी प्रेजेंट होता है। फंक्शन क्या होता है फ्लोएम का, ये क्या परफॉर्म करते हैं, ट्रांसपोर्ट किसका करते हैं, ये फूड मटेरियल का ट्रांसपोर्ट करते हैं। जो भी फूड सिंथेसाइज्ड होगा, क्या कहाँ पर, लीव्स में सिंथेसाइज होगा, ये फर्दर कहाँ मूव करेगा, different part of the plant में मूव करेगा। तो ये फंक्शन कौन परफॉर्म करता है हमारा, फ्लोएम के जो सारे टिश्यूज होंगे। तो ये ओवरव्यू हो गया हमारे प्लांट टिश्यू का, जिसमें हमने देखा कि इनको किन किन कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। अब आगे डिटेल में हम देखेंगे कि कौन कौन से मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज होते हैं, सिंपल टिश्यू के बारे में डिस्कशन करेंगे और कॉम्प्लेक्स टिश्यू के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो इसके लिए इतना ही काफी था। और हम एनिमल टिश्यू को फर्दर डिटेल में देखेंगे कि एनिमल टिश्यू का क्या क्लासिफिकेशन है और उनका डिस्क्रिप्शन देखेंगे। Thank you very much.